मौजू है waterlogging and salinity या सेमोथोर। हम जानेंगे कि waterlogging और waterlogging and salinity से क्या मुराद है, ये क्यों होती है, किन इलाकों में होती है और ये मसला क्यों है, इसे प्रॉब्लम क्यों कहा जाता है और सबसे अहम बात कि इस मसले का हल क्या है। सबसे पहले जानते हैं जी waterlogging and salinity से क्या मुराद है। आपने ज़मीन के ऊपर कुछ जगहों पर सफ़ेद रंग के नमक के सॉल्ट के वाइट पैचेस देखे होंगे। ये जो वाइट पैचेस हैं इन्हें हम Salinity कहते हैं। कुछ जगहों पर आपने पानी खड़ा देखा होगा जिसके ऊपर ये नमक की तह जो है ये दिखाई देती है। ये जो पानी है जो ज़मीन के ऊपर खड़ा होता है जिसके ऊपर ये नमक की तह होती है, इस पानी को हम waterlogging कहते हैं। और इसके ऊपर जो नमक की तह है, जब ये पानी वेपोरेट हो जाता है और ये तह ज़मीन के ऊपर रह जाती है या उस पानी के साथ भी हमें खुश्की पर दिखाई देती है, इसे हम Salinity कहते हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि ये कहाँ पर होती है, ऐसा क्यों होता है। तो ये उन इलाकों में होता है जहाँ पर नहरी निज़ाम मौजूद है, जहाँ पर नहरें मौजूद है। ख़ास तौर पर ये waterlogging and salinity उन इलाकों का खासा है। Waterlogging and salinity, अब वो कौन से इलाके हैं, वो कौन सी नहरें हैं जहाँ पर ये होती है, तो जान लीजिए कि दो तरह की नहरें और इसकी और भी नहरें एक साम हैं, लेकिन दो बहुत अहम नहरें हैं। एक वो नहर होती है जिसमें सारा साल पानी बहता है, जिसे हम पेरिनियल कैनाल या दवामी नहर कहते हैं। Waterlogging and salinity या सेमोथोर हमें उन इलाकों में दिखाई देती है जिन नहरों में पानी सारा साल बहता है, और वो इलाके जहां पर पानी सारा साल नहरों में नहीं बहता वो कदरे इस मसले से महफूज हैं, यानी सेमोथोर से महफूज हैं। अब वो जो नहरें हैं दूसरी किस्म की, उनमें पानी सारा साल नहीं बहता, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें non perennial canal, inundation canal और उर्दू में गैर दवामी नहरें या फिर उन्हें सैलाबी नहरें भी कहा जाता है कि जब सैलाब आता है, पानी जो है गर्मियों में, मौसम गर्मा में बारिशें ज़्यादा होती हैं, बर्फ़ मेल्ट होती है, सैलाबी कंडीशन बनती है, तब उन नहरों में पानी चला जाता है। अदरवाइज़ मौसम सरमा में उनमें पानी नहीं होता। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी इलाके जहाँ पर दवामी नहरें मौजूद हैं वहाँ पर waterlogging and salinity या सेमोथोर क्यों होती है? तो जान लीजिए उसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में जो बहुत सी नहरें हैं वो कच्ची हैं, जिसे हम कहते हैं अनलाइंड कैनाल हैं।
जहाँ पर नहरें कच्ची होती हैं वहाँ पर पानी जो है पूरा साल उस नहर में बहता है, तो पूरा साल वो पानी सीप करता रहता है और वो सीप करके ग्राउंड में जाता है। अंडरग्राउंड जो वाटर टेबल है उसमें वो पानी ऐड होता रहता है और वो पानी जो है फिर वाटर टेबल जो है उसके वक्त आने के साथ साथ चूँकि उसमें पानी मुसलसल ऐड हो रहा है, उसमें पानी जमा हो रहा है, तो वो राइज़ करना शुरू कर देती है। तो वाटर टेबल जो है वो राइज़ होती है, ज़मीन के ऊपर वो पानी जो है बिल आखिर ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। ये दरख्तों की जड़ों में पहुंचता है, उसके बाद मज़ीद ऊपर आता है और ये ज़मीन के ऊपर ज़ाहिर हो जाता है। इसको हम कहते हैं वाटर लॉग्ड सॉइल, यानी ज़मीन जब करमली हो जाती है, ज़मीन में हमें पानी या मॉइस्चर दिखाई देने लगता है हर वक्त, तो ऐसी सॉइल जिसके ऊपर फिर एक वक्त आता है पानी ज़ेर ज़मीन जो पानी है वो उसके ऊपर ज़ाहिर हो जाता है। हम कहते हैं कि जी ये अब सेम ज़दा इलाका हो गया या सेम ज़दा ज़मीन हो चुकी है, जिसे हम वाटर लॉग्ड सॉइल इंग्लिश में कहते हैं। तो waterlogging के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो Salinity का आता है। जब वो पानी जो है ज़मीन के ऊपर आने के बाद <clears throat> इवेपोरेट हो जाता है, पानी जो है वो इवेपोरेट हो गया लेकिन सॉल्ट पीछे रह गया, वो नमक की एक तह पीछे छोड़ जाता है। वो जो ज़मीन के नीचे से वाटर टेबल जो है वो जब ऊपर की तरफ आती है, ज़मीन के अंदर जो नमकियात होते हैं, जो सॉल्ट होता है, वो पानी उसको अपने अंदर जज्ब करके ज़मीन के ऊपर ले आता है। अब जब ज़मीन के ऊपर ले आता है तो वो पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाता है, क्योंकि उसके सूरज लगता है, दर्जा हरारत बढ़ता है, वहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है ज़मीन के ऊपर, वो पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इवेपोरेट हो जाता है। और लेकिन जो उसके अंदर नमक, जो सॉल्ट है, जो जज्ब ज़मीन के अंदर से होकर आया था, वो पीछे ज़मीन के ऊपर रह जाता है और इस तरह से वो वाइट पैचेस ऑफ सॉल्ट जो है वो अपीयर होना शुरू हो जाते हैं। तो इस कंडीशन को जब ये वाइट पैचेस हमें नज़र आते हैं, हम कहते हैं कि ये जो है सॉइल अब सेलाइन हो चुकी। इसकी बड़ी वजह आपको मालूम हो गई कि क्या है, कच्ची नहरें, अनलाइंड कैनाल। अगर ये नहरें पक्की हों तो यकीनन इस मसले को किसी हद तक कम करने में मदद मिल सकती है। इसको हम आखिर में भी देखते हैं। लेकिन <clears throat> पाकिस्तान के अंदर ये मसला क्यों है? पाकिस्तान में दरियाई इलाकों के साथ जितनी भी ज़मीनें हैं, ख़ास तौर पर पंजाब और सिंध में, वो इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीनें हैं और उन ज़मीनों में waterlogging और Salinity होने की वजह से एक दो तीन नहीं, कई मिलियंस ऑफ एकड़ लैंड जो है वो हर साल हमारी ज़ाया हो रही है। वो waterlogging और Salinity की नज़र हो चुकी है।
सलाइन सॉइल जो है ये इसको क्योर करना को आसान नहीं होता, लेकिन क्योर है इसकी, जब तक कि आप इस मसले को जड़ से ख़त्म ना करें। ये मसला क्यों है? क्योंकि हमारी जो ज़रई ज़रख़ेज़ ज़मीन है वो ज़ाया हो रही है। उसको ज़ाया होने से बचाने के लिए, ताकि हमारी जो ज़रई पैदावार है उसको बढ़ाया जा सकते सके, और ज़रई पैदावार में अहम किरदार ज़मीन का है और उस सॉइल का है जिसने वो हमारी फसलें पैदा करनी है, उसको महफूज किया जा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू है waterlogging and Salinity या सेमोथोर। हम जानेंगे कि waterlogging और waterlogging and Salinity से क्या मुराद है, ये क्यों होती है, किन इलाकों में होती है और ये मसला क्यों है, इसे प्रॉब्लम क्यों कहा जाता है, और सबसे अहम बात कि इस मसले का हल क्या है। सबसे पहले जानते हैं जी waterlogging and Salinity से क्या मुराद है। आपने ज़मीन के ऊपर कुछ जगहों पर सफ़ेद रंग के नमक के सॉल्ट के वाइट पैचेस देखे होंगे। ये जो वाइट पैचेस हैं इन्हें हम Salinity कहते हैं। कुछ जगहों पर आपने पानी खड़ा देखा होगा जिसके ऊपर ये नमक की तह जो है ये दिखाई देती है। ये जो पानी है जो ज़मीन के ऊपर खड़ा होता है, जिसके ऊपर ये नमक की तह होती है, इस पानी को हम waterlogging कहते हैं। और इसके ऊपर जो नमक की तह है, जब ये पानी वेपोरेट हो जाता है और ये तह ज़मीन के ऊपर रह जाती है या उस पानी के साथ भी हमें खुश्की पर दिखाई देती है, इसे हम Salinity कहते हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि ये कहाँ पर होती है, ऐसा क्यों होता है। तो ये उन इलाकों में होता है जहाँ पर नहरी निज़ाम मौजूद है, जहाँ पर नहरें मौजूद है। ख़ास तौर पर ये waterlogging and Salinity उन इलाकों का खासा है। Waterlogging and Salinity, अब वो कौन से इलाके हैं, वो कौन सी नहरें हैं जहाँ पर ये होती है, तो जान लीजिए कि दो तरह की नहरें और इसकी और भी नहरें इकसाम हैं, लेकिन दो बहुत अहम नहरें हैं। एक वो नहर होती है जिसमें सारा साल पानी बहता है, जिसे हम पेरिनियल कैनाल या दवामी नहर कहते हैं। Waterlogging and Salinity या सेमोथोर हमें उन इलाकों में दिखाई देती है जिन नहरों में पानी सारा साल बहता है, और वो इलाके जहां पर पानी सारा साल नहरों में नहीं बहता वो कदरे इस मसले से महफूज हैं, यानी सेमोथोर से महफूज हैं। अब वो जो नहरें हैं दूसरी किस्म की, उनमें पानी सारा साल नहीं बहता, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें non perennial canal, inundation canal और उर्दू में गैर दवामी नहरें या फिर उन्हें सैलाबी नहरें भी कहा जाता है कि जब सैलाब आता है, पानी जो है गर्मियों में, मौसम गर्मा में बारिशें ज़्यादा होती हैं, बर्फ़ मेल्ट होती है, सैलाबी कंडीशन बनती है, तब उन नहरों में पानी चला जाता है। अदरवाइज़ मौसम सरमा में उनमें पानी नहीं होता। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी इलाके जहाँ पर दवामी नहरें मौजूद हैं वहाँ पर waterlogging and, and salinity या सेमोथोर क्यों होती है? तो जान लीजिए, उसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में जो बहुत सी नहरें हैं वो कच्ची हैं, जिसे हम कहते हैं अनलाइंड कैनाल हैं। जहाँ पर नहरें कच्ची होती हैं वहाँ पर पानी जो है पूरा साल उस नहर में बहता है, तो पूरा साल वो पानी सीप करता रहता है और वो सीप करके ग्राउंड में जाता है। अंडरग्राउंड जो वाटर टेबल है उसमें वो पानी ऐड होता रहता है और वो पानी जो है फिर वाटर टेबल जो है उसके वक्त आने के साथ साथ, चूँकि उसमें पानी मुसलसल ऐड हो रहा है, उसमें पानी जमा हो रहा है, तो वो राइज़ करना शुरू कर देती है। तो वाटर टेबल जो है वो राइज़ होती है, ज़मीन के ऊपर वो पानी जो है बिल आखिर ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। ये दरख्तों की जड़ों में पहुंचता है, उसके बाद मज़ीद ऊपर आता है और ये ज़मीन के ऊपर ज़ाहिर हो जाता है। इसको हम कहते हैं वाटर लॉग्ड सॉइल, यानी ज़मीन जब करमली हो जाती है, ज़मीन में हमें पानी या मॉइस्चर दिखाई देने लगता है हर वक्त, तो ऐसी सॉइल जिसके ऊपर फिर एक वक्त आता है पानी ज़ेर ज़मीन जो पानी है वो उसके ऊपर ज़ाहिर हो जाता है। हम कहते हैं कि जी ये अब सेम ज़दा इलाका हो गया या सेम ज़दा ज़मीन हो चुकी है, जिसे हम वाटर लॉग्ड सॉइल इंग्लिश में कहते हैं। तो waterlogging के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो Salinity का आता है। जब वो पानी जो है ज़मीन के ऊपर आने के बाद <clears throat> इवेपोरेट हो जाता है, पानी जो है वो इवेपोरेट हो गया लेकिन सॉल्ट पीछे रह गया, वो नमक की एक तह पीछे छोड़ जाता है। वो जो ज़मीन के नीचे से वाटर टेबल जो है वो जब ऊपर की तरफ आती है, ज़मीन के अंदर जो नमकियात होते हैं, जो सॉल्ट होता है, वो पानी उसको अपने अंदर जज्ब करके ज़मीन के ऊपर ले आता है। अब जब ज़मीन के ऊपर ले आता है तो वो पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाता है, क्योंकि उसके सूरज लगता है, दर्जा हरारत बढ़ता है, वहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है ज़मीन के ऊपर, वो पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इवेपोरेट हो जाता है। और लेकिन जो उसके अंदर नमक, जो सॉल्ट है, जो जज्ब ज़मीन के अंदर से होकर आया था, वो पीछे ज़मीन के ऊपर रह जाता है और इस तरह से वो वाइट पैचेस ऑफ सॉल्ट जो है वो अपीयर होना शुरू हो जाते हैं। तो इस कंडीशन को जब ये वाइट पैचेस हमें नज़र आते हैं, हम कहते हैं कि ये जो है सॉइल अब सेलाइन हो चुकी।
इसकी बड़ी वजह आपको मालूम हो गई कि क्या है, कच्ची नहरें, अनलाइंड कैनाल। अगर ये नहरें पक्की हों तो यकीनन इस मसले को किसी हद तक कम करने में मदद मिल सकती है। इसको हम आखिर में भी देखते हैं। लेकिन <clears throat> पाकिस्तान के अंदर ये मसला क्यों है? पाकिस्तान में दरियाई इलाकों के साथ जितनी भी ज़मीनें हैं, ख़ास तौर पर पंजाब और सिंध में, वो इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीनें हैं और उन ज़मीनों में waterlogging और Salinity होने की वजह से एक दो तीन नहीं, कई मिलियंस ऑफ एकड़ लैंड जो है वो हर साल हमारी ज़ाया हो रही है। वो waterlogging और Salinity की नज़र हो चुकी है। सेलाइन सॉइल जो है ये इसको क्योर करना को आसान नहीं होता, लेकिन क्योर है इसकी, जब तक कि आप इस मसले को जड़ से ख़त्म ना करें। ये मसला क्यों है? क्योंकि हमारी जो ज़रई ज़रख़ेज़ ज़मीन है वो ज़ाया हो रही है। उसको ज़ाया होने से बचाने के लिए, ताकि हमारी जो ज़रई पैदावार है उसको बढ़ाया जा सकते सके, और ज़रई पैदावार में अहम किरदार ज़मीन का है और उस सॉइल का है जिसने वो हमारी फसलें पैदा करनी है, उसको महफूज किया जा सके। तो इसलिए ये बड़ा मसला है। और <clears throat> अब हम देखते हैं कि इसका हल क्या है। इसका हल जो है, जिस तरह से दीगर मसाइल होते हैं, हर मसले का हल होता है, तो इस मसले का भी हल है। पहले तो हल आपको मालूम हो चुका होगा कि इसका क्या है कि नहरों को हम क्या करें, पक्का करें। हमारी जितनी भी नहरें, जिनमें ख़ास तौर पर जो पेरिनियल कैनाल हैं, जो दवामी नहरें हैं, जिनमें पूरा साल पानी बहता है, उन तमाम नहरों को पक्का किया जाए, पहला मसला, ताकि ये हल हो सके। दूसरा जो है हल इसका ये है कि हमें पानी दवामी नहरों में भी उस वक्त छोड़ना चाहिए जब इनकी किसान को खेत में ज़रूरत है। कुछ महीने ऐसे होते हैं जब किसान को खेत में पानी की ज़रूरत नहीं होती, उन उस टाइम पर, उन औकात में उन नहरों को बंद कर दिया जाए। तमाम दवामी नहरें डैम्स या बैराजिस से आती हैं, ये गेटेड कैनाल्स होती हैं, ये कंट्रोल्ड कैनाल्स होती हैं, इनमें कैलकुलेटेड पानी छोड़ा जाता है। तो इसका मतलब ये है कि इन दवामी नहरों में पानी को हम कंट्रोल भी कर सकते हैं। उनको पानी उस वक्त उन नहरों में ना छोड़ा जाए जब इनकी ज़रूरत नहीं है। तीसरा इसका हल क्या है कि जो इलाके जहाँ पर सेम ज़्यादा हैं वहाँ पर इक्लिप्टस ट्रीज़ लगाए जाएं, जिनको जैसे कि सफ़ेदे के दरख्त हो गए, फाइकस हो गए, ये वो दरख्त हैं जो पानी ज़ेर ज़मीन पानी ज़्यादा जज्ब करते हैं, तेज़ी से ग्रो करते हैं और वाटर टेबल को कम करने में मदद करते हैं।
एक और हल ये है कि ट्यूबवेल्स लगाए जाएँ इन इलाकों में जहाँ पर सेम जो है सेम ज़्यादा इलाके हैं, जहाँ पर waterlogging and Salinity का मसला है, वहाँ पर आप डैम लगा, वहाँ पर आप ट्यूबवेल्स लगाएं, ट्यूबवेल्स लगाकर उस पानी को निकाल लें, बजाय इसके कि वो ख़ुद पानी ऊपर की तरफ आए, आप उसे निकाल के दीगर इस्तेमाल में लाएं ताकि वाटर टेबल को कम किया जा सके। तो उन इलाकों में जहाँ पर वाटर टेबल हाई है तो वहाँ पर ट्यूबवेल्स इंस्टॉल किए जाएं, वहाँ पर मोटरें लगाई जाएं ताकि उन पानी को निकाल कर आप इस्तेमाल करें और ज़मीन, ज़ेर ज़मीन पानी ख़ुद ऊपर ना आए। ख़ुद वो ऊपर आएगा तो अपने साथ नमक को जज्ब करके लाएगा जो ज़ेर ज़मीन मौजूद है, और वो waterlogging और Salinity का सबब बनेगा। एक ये हल है। <clears throat> इसके अलावा एक और हल ये हो सकता है कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है उसको बेहतर किया जाए। जिन इलाकों में पानी की ज़रूरत है उसको हल किया जाए, उनको पानी प्रोवाइड किया जाए। जिन इलाकों में पानी ज़्यादा है उनको चैनलाइज़ किया जाए। तो इस तरह से भी वाटर मैनेजमेंट को इम्प्रूव करके हम इस मसले से मसले का हल निकाल सकते हैं। तो waterlogging और Salinity <clears throat> मसला ज़रूर है, लेकिन ये हल किया जा सकता है। इसके लिए मैनेजमेंट के सिस्टम मौजूद हैं जो कि बहुत सादा और बहुत नोन हैं। पाकिस्तान में हम इन मसाइल को हल कर सकते हैं और अपनी ज़मीन को महफूज बनाकर हमारी ज़री जो पैदावार है उसको बढ़ा सकते हैं, चाहे वो रबी की हो या फिर खरीफ़ की। इनमें प्रॉब्लम एक और ये आता है कि जहाँ पर Salinity हो चुकी है वहाँ पर फसलें अब ज़्यादा हम नहीं उगा सकते, उनको हमें कम करना पड़ता है। तो ज़्यादा फसलें जो है यानी मखसूस फसलें उगाई जा सकती हैं, जैसा कि शुगर केन, गन्ना की फसल ये वहाँ पर उग सकती है जो waterlogging और सलाइन है, तमाम फसलें वहाँ पर नहीं उगाई जा सकती। इनमें एक ये प्रॉब्लम है। लेकिन अगर वो Salinity की मिकदार, सॉल्ट की मिकदार जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाए सॉइल के अंदर, फिर उसका कोई हल नहीं है। वो सॉइल जो है वो बिल्कुल नाकारा हो जाती है, यूज़लेस हो जाती है, बैरन हो जाती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आपके खाने के अंदर अगर थोड़ा सा नमक की मिकदार बढ़ जाए तो उसका कोई ना कोई हल निकाल लिया जाता है, कोई ग्रेवी बढ़ा दी जाती है, कोई आलू बॉयल करके डाल दिए जाते हैं, या फिर जो है वो आ, कुछ जो है वो आटे का पेड़ा भी एक डाला जाता है जो नमक को जज्ब कर लेता है। इसी तरह से सलाइन सॉइल में अगर नमक की मिकदार थोड़ी ज़्यादा है तो उसका हल है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हो गया है तो फिर वो आपकी का जो खाना है, जो ग्रेवी है, जो सालन, वो ज़ाया हो जाता है। इसी तरह से सॉइल वो भी नाकारा हो जाती है जिसमें नमक की मिकदार, सॉल्ट की मिकदार बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और वो बढ़ने की वजह क्या है कि जिस सॉइल को आप क्योर ना करें, उसको रिकवर करने की कोशिश ना करें, उसका हल ना करें, तो यकीनन उसमें जो है वक्त के साथ साथ वो वाटर लॉग्ड होती रहेगी, सेमज़दा होती रहेगी और उसमें नमक की मिकदार बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ सकती है। तो ये थी आज की waterlogging और Salinity की वजूहात और उसका हल। उम्मीद है कि कुछ समझ आई होंगी चीज़ें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।